जय हिंद डिफेंस एस्पिरेंट्स, स्वागत है trishul defence academy के यूट्यूब चैनल पे। आज मैं लाया हूं आपके लिए मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज के फॉर्म नोटिफिकेशंस के बारे में एक छोटी सी वीडियो। डिफेंस एस्पिरेंट्स, मैं आपको बता दूं, मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज का फॉर्म ऑनलाइन हो चुका है। www.joinindianarmy.nic.in पे ये फॉर्म 11 मई से 31 मई के बीच में भरा जाएगा। मैंने इस पे पहले ही एक नोटिफिकेशन की वीडियो बनाई थी, अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो कोई बात नहीं, आप इस वीडियो पे गौर फरमाएं और समझें। 11 मई से 31 मई के बीच में ये जो मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज के फॉर्म्स हैं ये उपलब्ध रहेंगे ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट पे। आपको ये फॉर्म भरना है। फॉर्म की फीस दो सौ रुपये है उन एस्पिरेंट्स के लिए जो जनरल कैटेगरी के हैं। Schedule caste and schedule tribe category जिनकी भी है उनको ये दो सौ रुपये फॉर्म फीस नहीं देनी होगी। तो फॉर्म फीस देने के बाद एक बैंक रेफरेंस नंबर मिलेगा जो आपको अपने साथ रखना है। जब फॉर्म भरेंगे उसमें आपको अपना बैंक रेफरेंस नंबर डालना होगा। मैं आपको स्टेप्स बता देता हूं जो मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज के लिए फॉर्म फिलिंग में आपको जरूरी होंगे। क्योंकि मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज इस बार से नीट के थ्रू हो गया है तो स्टेप वन है नीट का फॉर्म भरना। जी हाँ डिफेंस एस्पिरेंट्स, सबसे पहले आप सबको नीट का फॉर्म भरना होगा। नीट का फॉर्म भरने के बाद www.joinindianarmy.nic.in पे फॉर्म भरना होगा एमएनएस का। तीसरे स्टेप पे जब आप नीट का एग्जामिनेशन देंगे और नीट का स्कोर आ जाएगा तो आपको इसी वेबसाइट पे अपना यूजर नेम और पासवर्ड डाल के अपना अकाउंट खोलना होगा और नीट का स्कोर डालना होगा। अगर आपने नीट क्वालिफाई कर लिया तो मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज आपको कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए स्क्रीनिंग सेंटर पे बुलाएगा। ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो होगा वो test of general intelligence and general English का होगा। डिफेंस एस्पिरेंट्स, TOGIGE भी बोला जाता है इसे। अपने आप में नया वर्ड है पर घबराने की जरूरत नहीं है। मात्र 20 सवाल इंग्लिश के एंड 20 सवाल general knowledge and general intelligence के हैं। 40 सवाल का ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो होगा उसके लिए आपको प्लस टू मार्क्स मिलेंगे हर सही सवाल पे और माइनस जीरो पॉइंट फाइव मार्क्स मिलेंगे नेगेटिव मार्क्स के लिए। पूरा पेपर 30 मिनट का समय मिलेगा। 30 मिनट में जिस बच्चियों ने ये मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज का TOGIGE qualify कर लिया उनको फिर बुलाया जाएगा पैट के लिए। पैट स्टेप फाइव है।
पैट को बोला जाता है साइकोलॉजिकल असेसमेंट टेस्ट। कहीं ना कहीं आप फौज में अफसर बनने जा रहे हो, मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज भी एक ऑफिसर कैटेगरी की जॉब है। आप मिलिट्री नर्स बनोगे एंड आपको लेफ्टिनेंट की रैंक की सैलरी, लेफ्टिनेंट की रैंक मिलेगी, लेफ्टिनेंट रैंक की सैलरी मिलेगी। इसलिए साइकोलॉजिकली आपका असेसमेंट होना जरूरी है। आपको याद होगा एसएसबी इंटरव्यूज में भी एक टेस्ट होता है, साइकोलॉजिकल टेस्ट। वो भी साइकोलॉजिस्ट साइकोलॉजिकली देखना चाहते हैं कि ऑफिसर का स्टेट ऑफ माइंड पॉजिटिव है या नहीं है। इसी प्रकार से पैट टेस्ट आपका स्टेट ऑफ माइंड को चेक करेगा। पैट के बाद होगा आपका पर्सनल इंटरव्यू। पर्सनल इंटरव्यू में इंटरव्यू में एसेसर्स बैठेंगे जो आपका पूरा का पूरा इंटरव्यू लेंगे और पर्सनल इंटरव्यू के बाद आपकी ऑल इंडिया मेरिट जनरेट होगी। तो ये अलग अलग स्टेप्स के माध्यम से मैंने आप लोगों को समझाया है कि कैसे मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज का फॉर्म भरना है, साथ ही पूरा का पूरा मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज के लिए क्या-क्या प्रोसीजर्स होंगे। 2022 से ये प्रोसीजर्स फॉलो हो रहे हैं। मैं आपको बता दूं 2022 पहला ऐसा सीजन होगा जब ये मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज के एस्पिरेंट्स सीधे एमएनएस का पेपर ना देते हुए पहले नीट के थ्रू आएंगे। जी, पहला ऐसा साल है जब नीट का स्कोर पहला आज से इस साल से नीट का स्कोर ही लगेगा। चेंजेस हुए हैं डिफेंस एस्पिरेंट्स, कहा जाता है कि changes very essential for life. बिल्कुल चेंज हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन ये चेंज एसेंशियल है क्योंकि कहीं ना कहीं इससे क्वालिटी नर्सेज मिलेंगी मिलिट्री को। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी की। तो सिर्फ और सिर्फ वो फीमेल कैंडिडेट्स जो अनमैरिड हैं, डाइवोर्स्ड हैं, लीगली सेपरेटेड हैं और विडो हैं, बिना किसी एम्ब्रेसिस के, मतलब किसी प्रकार का कोई भार नहीं है उनको, तो ये सब लोग फॉर्म भर सकते हैं। Citizens of India can only apply, आपको भारतीय नागरिक होना चाहिए उसमें। डेट ऑफ बर्थ एक बहुत जरूरी चीज है। डेट ऑफ बर्थ के लिए मैं आपको बता दूं 1 अक्टूबर 1997 से लेके 30 सितंबर 2005 तक के बीच की एस्पिरेंट्स ये फॉर्म भर सकती हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ पास चाहिए या ट्वेल्थ अपीयरिंग चाहिए with physics, chemistry, biology and English. अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो मिनिमम 50% चाहिए ही चाहिए, और ट्वेल्थ अपीयरिंग है तो कोई बात नहीं, पर यह याद रखें physics, chemistry, bio and English minimum 50% चाहिए ही चाहिए। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम बात करते हैं डिफेंस एस्पिरेंट्स, तो याद रखें 11 मई फॉर्म चालू होगा और लास्ट डेट 31 मई है। फॉर्म ऑनलाइन भरा जाएगा और फीस दो सौ रुपए की लगेगी। एक कॉशन के रूप में एक, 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 एक सावधान रहने की जरूरत है तीन पॉइंट्स के लिए। पहला, इनकम्प्लीट फॉर्म मत भरिएगा। दूसरा, दोबारा फॉर्म मत भर दीजिएगा, ठीक है। और तीसरा, फॉर्म भरते वक्त अगर आपने दो सौ रुपए पे नहीं किया बैंक वाला तो वो फॉर्म नल एंड वॉइड हो जाएगा। इसलिए defence aspirants, military nursing services अगर लक्ष्य है तो आज ही फॉर्म भरें W W W dot join Indian army dot N I C dot in. Thank you, जय हिंद।
जहां बनते हैं देश के गौरव। इंडिया का एकमात्र ऐसा कोचिंग इंस्टीट्यूट जहां कैडेट्स को ट्रेन किया जाता है आने वाले डिफेंस एग्जाम के अनुसार। अगर आपका भी सपना है भारतीय सेना में शामिल होकर देश की सेवा करने का, तो आज ही ज्वाइन करें Trishul Defence Academy.